Hi mommies and daddies, welcome back to MOMCOM India. इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी एक्टिविटी या एक्सरसाइज के बारे में जो हमारे न्यूबॉर्न बेबीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। इनफैक्ट काफ़ी पेरेंट्स जो हमें ये बोलते हैं कि हमारा बेबी अभी तक नेक नहीं संभाल पा रहा है या अभी रोल नहीं कर रहा है या रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, उन पेरेंट्स के लिए ये काफ़ी अच्छा सॉल्यूशन है। तो आइए इसके बारे में डिटेल में इस वीडियो में बात करते हैं।
हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को हिट करें रेगुलर अपडेट्स के लिए। Welcome to MOMCOM India.
तो इस एक्टिविटी का नाम है TUMMY time. TUMMY time यानी पेट के बल अपने बेबी को लेटाना, जैसे कि इस नाम में ही पता चलता है। और मैं क्वेश्चन आंसर के फॉर्म में इस पूरे टॉपिक को डिटेल में ब्रेक करूंगी ताकि आपके मन में जो भी सवाल आ रहे हों वो आंसर हो जाएं। तो सबसे पहला सवाल है, what is tummy time, होता क्या है? बहुत सिंपल है। TUMMY TIME एक एक्टिविटी है जहाँ पे आप अपने न्यूबॉर्न बेबी को, इनफैक्ट 3 से 4 महीने तक के बच्चों को उनके पेट के बल एक फ्लैट सरफेस के ऊपर लेटाते हो। दूसरा सवाल है कि ये इसके बेनिफिट्स क्या हैं, ये हम क्यों करें? तो इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो आपको काफ़ी कंपेलिंग लगेंगे अपने बेबी के साथ ये एक्टिविटी इमीडिएटली स्टार्ट करने के लिए। सबसे पहला बेनिफिट है कि ये बेबी को मसल्स डेवलपमेंट में बहुत हेल्प करता है, स्पेशली जो आपके शोल्डर मसल्स होते हैं, आर्म मसल्स होते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें बेबी पेट पे होगा तो वो अपने हाथों को हिलाने की कोशिश करेगा, हल्का सा उठने की कोशिश करेगा, अपनी गर्दन उठाने की कोशिश करेगा, तो इसके ये सारे मसल्स जो हैं वो काफ़ी स्ट्रेंथ उनको मिल रहा है, उनको डेवलपमेंट में हेल्प मिल रहा है। दूसरा बेनिफिट है उनकी जो बैक है उसको काफ़ी स्ट्रेंथ मिलती है और रिलैक्सेशन मिलती है। जैसे कि हम जानते हैं कि न्यूबॉर्न बेबीज़ जो हैं वो मैक्सिमम टाइम अपनी बैक पे लेटे ही रहते हैं, तो बैक पे लेटे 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 रहने की वजह से काफ़ी पेन भी होता है बच्चों को। तो एक रिलैक्सेशन देने के लिए जब आप उन्हें ये एक्टिविटी दिन में कई बार देते हो तो उनकी जो बैक है उसको काफ़ी रिलीफ मिलता है। तीसरी एक्टिविटी है ये नेक कंट्रोल में बहुत हेल्प करता है। तो काफ़ी जल्दी बच्चे अपनी गर्दन संभालना सीख जाते हैं, क्योंकि जब आप बच्चे को TUMMY TIME पे डालेंगे तो वो जब बच्चा हल्का हल्का सा गर्दन ऐसे ऐसे उठाएगा और फिर इधर उधर देखना शुरू करेगा तो धीरे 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 टाइम लगेगा, बट धीरे धीरे करके उसका ये जो नेक है उसमें काफ़ी स्ट्रेंथ आएगी और उसे कंट्रोल मिलेगा। चौथा रीज़न क्यों आपको ये करना चाहिए, क्योंकि काफ़ी गैस में रिलीफ मिलता है। तो पेट के बल लेटाने की वजह से जो भी बच्चे को ब्लोटिंग हुई होती है या गैस बन रही होती है वो सारी पास हो जाती है। तो जिन बच्चों को गैस की प्रॉब्लम है उनके लिए ये बहुत ही एक आराम देने वाली रेमेडी है। उसके अलावा फ्लैट हेड यानी जो चपटा सर होता है उसको ये अवॉइड करने में हेल्प करता है, क्योंकि बच्चे मैक्सिमम टाइम पे लेटे ही रहते हैं तो चपटा सर होने के बहुत चांसेस होते हैं। हम पेरेंट्स को जनरली सजेस्ट करते हैं कि उनके सर को इधर उधर हिला दो, जब वो सो रहे हों। और ये रेमेडी हम उन्हें सजेस्ट करते हैं क्योंकि इसमें जब आप बेबी को TUMMY TIME पे डाल रहे हो दिन में काफ़ी बार, तो उसके जो ये सिर का भी पार्ट है उसको भी आराम मिल रहा है, जिसकी वजह से कॉन्स्टेंटली बेबी सिर्फ सिर के बल नहीं लेटा हुआ है। उसके अलावा ये हेल्प करता है रोल ओवर। रोलिंग जो है एक बहुत ही मेजर, इनफैक्ट एक फर्स्ट डेवलपमेंट माइलस्टोन माना जाता है बच्चों के लिए, न्यूबॉर्न बेबीज़ के लिए। तो इसकी वजह से जब बेबी अपने हाथ में उसके कंट्रोल आएगा और वो इधर से उधर होना सीखेगा तो वो रोल ओवर भी करना जल्दी सीख जाएगा, तो उसमें भी ये उसको बहुत हेल्प करता है। और लास्ट और इनफैक्ट बहुत महत्वपूर्ण बेनिफिट जो इसका देखा गया है वो है रिस्पॉन्स देना। तो बच्चों को ये रिस्पॉन्स देना सिखाता है, क्योंकि ये एक ऐसी एक्टिविटी है जिसमें आप बेबी के साथ, ये अंडर सुपरविजन ही होना चाहिए और आप बेबी के साथ इसको करवाओगे और बेबी को ये कराने के लिए आपको उसको कॉन्स्टेंटली एंगेज रखना है, चाहे आप बात करके करो चाहे आप टॉयज से करो। तो क्या होगा कि बेबी जो है वो आवाज़ सुनेगा या चीज़ों को देखेगा और धीरे धीरे करके रिस्पॉन्स देना शुरू करेगा, तो ये उसमें भी बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। तो I am sure आपको ये सारे बेनिफिट्स काफ़ी कंपेलिंग लगे होंगे इस एक्टिविटी को अपने बेबी के साथ स्टार्ट करने के लिए। तो डेफिनेटली अगर आपने ये नहीं किया तो इमीडिएटली इसको स्टार्ट करो। अगला सवाल जो मन में आता है वो ये आता है कि हम ये कब करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही आपके बेबी का जो नाभि पे अम्बिलिकल कॉर्ड लगी होती है, जिसको गिरने में 15 से 20 दिन लग जाते हैं, जैसे ही वो गिर जाए आप ये एक्टिविटी अपने बेबी के साथ स्टार्ट कर सकते हो। अगला सवाल है कि ये हम कैसे करें। तो इसका बहुत सिंपल आंसर है, आप एक फ्लैट सरफेस पे, ज़मीन पे हो या आपका जो हार्ड बेड है जो भी थोड़ा फ्लैट सरफेस है, उस पर एक थिक मैट बिछा लो या कंबल बिछा लो ताकि बेबी को मतलब सॉफ्ट लगे, और उस पर आप ये एक्टिविटी बेबी के लिए कर सकते हो। अगला सवाल है कि कितनी देर के लिए हमें एक्टिविटी करना चाहिए। तो आप दिन में ये 3-4 बार कर सकते हो। शुरू में आप बहुत ही थोड़े टाइम के लिए कर पाओगे क्योंकि बच्चे बहुत छोटे होते हैं तो उन्हें भी थोड़ा डिस्कम्फर्ट होता है, एकदम से उन्हें लगता है कि क्या हो रहा है, और आपको भी एकदम से देख के लगेगा कि बेबी मतलब थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट हो रहा है, पर घबराना नहीं है, ये एक्टिविटी एक्चुअल में उनको बहुत मदद करेगी, हेल्प करेगी। तो शुरू में हो सकता है सिर्फ आप ये 30 सेकंड करो, 1 मिनट करो, पर धीरे धीरे करके आप अप टू 5 मिनट्स, 5 से 10 मिनट इसको धीरे धीरे करके बढ़ाओगे, और जिसमें बेबी भी कंफर्टेबल होगा, उसको भी मज़ा आएगा और एक्टिविटी को एंजॉय करेगा। अगला सवाल है ये हमें कब दिन में करना कब चाहिए। तो आप ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए जानना कि ये एक्टिविटी हमेशा तब होनी चाहिए जब बेबी उठा हुआ है, क्योंकि बेबी सोया हुआ होगा और गलती से भी अगर वो नॉन सुपरवाइज्ड रह गया, आपका ध्यान बेबी से हट गया और सोते सोते जैसे बेबी ने अपना मुंह ऐसे कर लिया, तो हो सकता है उसका जो ब्रीदिंग है उसमें उसे प्रॉब्लम आ सके, जिसकी वजह से काफ़ी मेजर रिस्क है। तो आप वो रिस्क नहीं लेना चाहते हो। तो दो चीज़ों का आपने ध्यान रखना है कि बेबी उठा हुआ होना चाहिए और आपके सुपरविजन के अंडर ही ये एक्टिविटी होनी चाहिए। आप 1 मिनट के लिए भी बेबी से आंख नहीं हटा सकते हो इस एक्टिविटी के दौरान। अगला सवाल है कि कब तक ये एक्टिविटी करनी चाहिए। तो ये एक्टिविटी आप 3, 4, 5 महीने तक कंटिन्यू रख सकते हो जब तक आपका बेबी रोल ओवर करना नहीं सीख जाता।
जैसे ही बेबी रोल करने लगेगा वो अपने आप ही अपने टमी पे आ जाएगा और उसको टमी पे रहना अच्छा लगेगा, क्योंकि उसे चीज़ें दिखेंगी, वो नेक कंट्रोल कर पाएगा तो उसे चीज़ें दिखेंगी, वो चीज़ों तक पहुंच पाएगा, तो उसे ये एक्टिविटी खुद ही अच्छी लगने लग जाएगी। बट जब तक बेबी रोल ओवर नहीं करता है तब तक आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसे दिन में 2, 3, 4 बार ऐसे ये एक्टिविटी करवाना। और आखिरी सवाल ये पूछा जाता है कि ये एक्टिविटी हम करें कैसे बेबी के साथ। तो बहुत सिंपल है, आप बेबी को लेटाओ और ख़ुद बेबी के सामने लेट जाओ, उसके बिल्कुल मुंह के सामने आपका मुंह होना चाहिए, और बेबी से या तो आप बातें करो, उसका नाम तेज़ तेज़ बोलो, गाने गाओ, जो भी आपका बेबी इंजॉय करता है, या फिर आप रैटल्स ले सकते हो, रैटल्स को लेके धीरे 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 एक साइड से दूसरी साइड ऐसे ऐसे करके आप बेबी के लेफ़्ट टू राइट जो है वो घुमा सकते हो। उससे क्या होगा कि बेबी ऑब्जेक्ट्स को फॉलो करना सीखेगा, बेबी आवाज़ को रिस्पॉन्ड करना सीखेगा। जब आवाज़ एक साइड से आएगी तो वो अपना मुंह धीरे धीरे एक साइड से लाएगा, फिर वो दूसरी साइड लेके जाएगा। तो काफ़ी रिस्पॉन्स देना सिखाता है ये बेबी को। आप ये भी कर सकते हो कि अगर आपके साथ कोई और है तो वो एक साइड से दूसरी साइड रूम में मूव करे। ऑब्वियसली ये 2-2.5 महीने के बाद ये एक्टिविटीज़ जो हैं वो बेबी को ज़्यादा समझ आएंगी, पर धीरे धीरे जब आप कॉन्स्टेंटली बेबी के साथ ये प्रैक्टिस करोगे तो आप उसे रिस्पॉन्स देना सिखा रहे हो, जो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट माइलस्टोन माना जाता है हमारे बेबीज़ के लिए। तो ये सारे क्वेश्चंस नॉर्मली इस एक्टिविटी को लेके पूछे जाते हैं। अगर आपके दिमाग में कोई और क्वेश्चन आ रहा है तो बिना झिझक के इमिडिएटली कमेंट करो और हमसे पूछो, हम उसका भी आंसर देंगे। बट I hope कि आपको इसमें से काफ़ी डिटेल मिल गया होगा। मेन बात का आपने ये ध्यान रखना है कि बेबी का जो नोज़ है वो नहीं दबना चाहिए। नोज़ के दबते ही उसका जो सांस लेना है उसमें उसको प्रॉब्लम आएगी, इसीलिए आपको कॉन्स्टेंटली बेबी पे नज़र रखना है और ये देखना है कि उसका नोज़ नहीं दब रहा है। वो मेन पूरी बात है इस पूरी एक्टिविटी की। जिस चीज़ पे आप उसको बेबी को रखोगे वो साफ़ होनी चाहिए, ये तो आप जानते ही हैं। और बस इस एक्टिविटी को एंजॉयबल बनाओ, ये आपके बेबी को बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा उसकी काफ़ी माइलस्टोन्स को अचीव करने के लिए। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर लगा हो तो आप जानते हो क्या करना है, लाइक बटन को हिट करना है, कमेंट ज़रूर करना है, शेयर करना है सारे फ्रेंड्स के साथ अपने जो प्रेग्नेंट हैं या जिनके बेबीज़ अभी 4-5 महीने से छोटे हैं, रोल अभी तक नहीं कर रहे हैं या गर्दन नहीं संभाल पा रहे हैं। और सब्सक्राइब ज़रूर करना है, लाल बटन नीचे दिया हुआ है। MOMCOM INDIA की फैमिली बहुत ही अलग फैमिली है, इसमें हम सिर्फ इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं, आपस में भी सब एक दूसरे को इन्फॉर्मेशन देते रहते हैं, हेल्प करते रहते हैं। तो उस यूनिक फैमिली का पार्ट बनने का आपके पास ये बहुत अच्छा मौका है। लाल बटन को हिट करो और एक बेल आइकन दिया हुआ है उसको जाके ज़रूर क्लिक करो, उससे हमारे कोई भी वीडियो जब पोस्ट होता है तो आपको टाइमली नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thank you for watching MOMCOM India. We'll talk to you soon.